देखिए, आज हम लोग अनुपात और समानुपात के पार्ट फोर को करने जा रहे हैं। ये जो सवाल है, ये सवाल आपके गणित पुस्तक में है। इसका उदाहरण भी गणित पुस्तक में है, वो आपको दिखा दे रहे हैं। पेज नाइन्टी फाइव का प्रयोग साठ जो है, ये उदाहरण जो है, जो हम करवा रहे हैं, वो पुस्तक, वो आपके पुस्तक का पेज अंठानवे का छः का रोमन छः नंबर है। देखिए, अब आइए इस सवाल को हल करते हैं। देखिए, ये सवाल को ये x का मान दिया है तो आप यहाँ पे x का मान डायरेक्ट बैठा के भी आप इसका मान निर्णय कर सकते हैं, लेकिन वो जो है सवाल जो है थोड़ा बड़ा हो जाएगा और साथ में आपका समय भी अधिक लेगा और हो सके तो गलती की संभावना भी हो सकती है। तो हम लोग यहाँ पे सरल विधि द्वारा जब हम करेंगे तो यहाँ पे आपको एक योग भाग प्रक्रिया, योग भाग प्रक्रिया इसके बारे में आपको जानना पड़ेगा। अगर मान लीजिए कोई सवाल इस तरह का रहता है ए बाई बी और सी बाई डी, तो एक काम कीजिएगा, इसमें जो है आप बताते हैं योग भाग प्रक्रिया क्या है। जो ये है अंश है तो अंश जोड़ हर, फिर एक बार दे दीजिएगा, देखिएगा ये अंश माइनस हर ही होगा। यहाँ पे, यहाँ पे जो काम किए, यहाँ पे भी अगर वही काम करेंगे, अंश जोड़ हर फिर अंश घटाओ हर, तो इसके मान में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। जैसे आपको एक उदाहरण के द्वारा आप समझाते हैं। मान लीजिए ए जो है वो आठ है और बी जो है वो तीन है, फिर सी जो है वो आपका चौबीस है और, और ये डी जो है ये नौ है। तो अब देखिए इसको हालांकि तीन से काटेंगे तो आठ बटा तीन होगा, लेकिन यहाँ ए बी सी डी जो है अलग अलग है, तो यहाँ का सरलतम रूप करेंगे तो ये भी आठ बटा तीन अगर तभी ना ये बराबर होगा। अच्छा, तो ये हम ए को आठ, बी को तीन, सी को चौबीस और डी को नौ इस तरह से मान लिए। अब देखिए हम लोग देखते हैं जो योग भाग प्रक्रिया करते हैं तो देखिए इसमें आठ जोड़ तीन या आठ घटाओ तीन, ये चौबीस जोड़ नौ, ये चौबीस घटाओ नौ। देखते हैं संख्या के रूप में सही हो रहा है कि नहीं। तो ये हो जाएगा आपका ग्यारह और ये हो, ये घट के हो जाएगा पाँच। ये भी देखिए आपका क्या होगा, ये आपका होगा तैंतीस और ये आपका हो जाएगा पंद्रह। अब देखिए इसको भी अगर आप मान लीजिए ग्यारह तीन से काटिएगा तो देखिए ये ग्यारह बटा पाँच मैंने ये इसके बराबर हो जा रहा है। अब समझ में आए योग भाग प्रक्रिया क्या है सवाल में। अब हम इसको योग भाग प्रक्रिया करेंगे कैसे समझेंगे, तो देखिए जब इस तरह का आपको सवाल रहे जो x प्लस फोर ए और नीचे भी देखिए x माइनस फोर ए, मतलब अगर इस तरह का देख रहे हैं जो अंश और हर में वही संख्या है लेकिन अंश में जोड़ और हर में घटाव आकार में है, तो समझिए कि यहाँ पे हमको योग भाग प्रक्रिया करना पड़ेगा। अब सवाल को उतारते हैं, x बराबर eight A B A A plus B. अब एक काम करते हैं, दोनों पक्ष में क्या करते हैं, यहाँ पे क्या है फोर ए है, तो दोनों पक्ष में फोर ए से हम भाग कर देते हैं। तो एक्स बाई फोर ए, ये देखिए ये कट जाएगा, ये दो होगा, ए कट जाएगा, तो two B A plus B हुआ। यहाँ लिख दीजिए दोनों पक्ष में फोर ए से भाग करने पर। अब देखिए अब यहाँ पे हम लोग योग भाग करेंगे, क्या अंश जोड़ हर अंश घटाव हर। अब यहाँ पे ये भी उसी तरह से होगा टू बी प्लस, देखिए जब इस तरह का है ना तो आप ब्रैकेट का यूज़ कीजिए, प्लस में तो कोई दिक्कत नहीं है। ये जो घटाव जब करते हैं ना तो बच्चे क्या करते हैं, यहाँ पे घटाव लिख के ये ए और प्लस बी लिख देते हैं, जो गलत है। इसलिए आप ब्रैकेट का प्रयोग करेंगे ताकि आपके गलती होने की संभावना बहुत कम हो जाए। अब ये two B A plus B और ये देखिए टू बी ये माइनस ये ए माइनस बी होगा, अंदर का चिन्ह चेंज हो जाएगा। तो अब x plus four A x minus four A ये हो जा रहा है थ्री बी प्लस ए और ये बी माइनस ए। अब ठीक उसी तरह से सवाल को वापस उतारेंगे। अब क्या करेंगे, यहाँ फोर बी से दोनों पक्ष में भाग करेंगे। अच्छा यहाँ पे यहाँ पे एक लिखना है, ये जो हम किए ये योग भाग प्रक्रिया द्वारा, तो इसको हमको फोर बी से भाग करना पड़ेगा। Eight A B four B, ये ए प्लस बी, यहाँ पे भी हमको लिखना पड़ेगा दोनों पक्ष में फोर बी से भाग करने पर। अब ये, ये देखिए फोर ये कट जाएगा दो, बी भी कट जाएगा, तो four by B two A नीचे हो जाएगा A plus B, A plus four B. यहाँ पे भी योग भाग पर क्या कर रहे हैं, X plus four B X minus four B, यहाँ पे भी योग भाग कर रहे हैं, यहाँ पे भी ब्रैकेट में लिखिए, गलती होने की संभावना बहुत कम रहेगी। X plus four B X minus four B, ये two A plus A plus B, ये two A A minus minus A minus B. अब ये x plus four B x minus four B, ये थ्री ए प्लस बी, ये हो जाएगा ए माइनस बी। यहाँ पे लिखना था जो योग भाग प्रक्रिया द्वारा, हालांकि हमारा जगह नहीं है, आप लोग लिख लीजिएगा। ये जब आप लोग योग भाग प्रक्रिया दोनों का कर लिए तो एक बात याद रखिएगा, यहाँ जहाँ बी होगा वहाँ इससे इसके क्षेत्र में वहाँ पे ए होगा, जहाँ ए होगा वहाँ बी होगा। देखिए यहाँ थ्री बी प्लस ए है तो यहाँ देखिए थ्री ए प्लस बी है, यहाँ बी माइनस ए है तो देखिए ए माइनस बी है। अगर इस तरह का अगर आपका आ रहा है तो समझिए आप सवाल सही कर रहे हैं। देखिए उदाहरण से तो आप समझ में आ जाएगा जो कि कैसा कै, किस तरह से करना वो तो समझ में आएगा, लेकिन आपको ये सवाल जो कर रहे हैं उसके बीच में आपको ये भी जानकारी होनी चाहिए कि हम सवाल सही कर रहे हैं कि नहीं, हम कैसे समझेंगे, तो वो ट्रिक आपको बता बताने के उद्देश्य से, नहीं तो आप तो उदाहरण से समझ ही जाएंगे। तो अब आइए सवाल जो है हमारा क्या है, सवाल है X plus four A X minus four A plus X plus four B X minus four B. अब इसका मान बैठाइए। अब देखिए जब एक का मान आप यहाँ पे बैठाइए थ्री बी, एक को एक का मान आप देख के बैठाइए, दूसरा का मान आप बिना देखे बैठा सकते हैं। बी के जगह पे ए, ए के जगह पे बी, बी के जगह पे ए और ए के जगह पे बी, बिना देखे आप मान बैठा दिए। वही संख्या है, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, इस ए पे यहाँ पे बी पहले है तो यहाँ ए पहले है, और चिन्ह भी देखिए माइनस है। तो इसको एक काम कीजिएगा, ये जैसा है ऊपर उसी तरह से रखिए। अब ये थ्री ए प्लस बी, इसको हम एक ही रख, यहाँ पे एक काम कीजिए, माइनस कॉमन लीजिए। तो माइनस जब कॉमन लीजिएगा तो याद रखिएगा जो अंदर का चिन्ह बदल जाएगा, तो मतलब जो माइनस है वो प्लस हो जाएगा, तो प्लस वाले को पहले लिखेंगे, इसके सामने क्या है, प्लस है ना, तो ये हो जाएगा minus three B plus A, ये बी माइनस ए। अब देखिए ये प्लस माइनस यहाँ माइनस कर दीजिए, फिर ये थ्री ए प्लस बी, ये बी माइनस ए। अब आप इसका लॉस ऑफ बी माइनस ए लिख सकते हैं। अब ये थ्री बी प्लस ए जब भी माइनस रहेगा हमेशा ये वाला को आप ब्रैकेट में रखिएगा। जब दोनों का हर एक ही होता है तो वो हर ही आपका लॉस हो जाता है, और ऊपर में जो का तो लिख दीजिएगा। तो एक बात याद रखिए, जब भी माइनस हो हमेशा ब्रैकेट में लिखिएगा। यहाँ बच्चे गलती कर देते हैं, तो ये माइनस थ्री अंदर का चिन्ह चेंज हो जाएगा, बी माइनस ए। अब देखिए ये जब घटेगा तो ये two B minus two A हो रहा है। अब यहाँ पे टू कॉमन ले लीजिए, B minus A, B minus A, तो ये कट गया हमारा टू, यही हमारा आंसर हो गया। देखिए आपके पुस्तक का पेज नंबर पंचानवे का प्रयोग इकसठ जो है ये बहुत बार आया हुआ है बोर्ड में। तो ये जो है, ये जो सवाल का जो हल जो है यहाँ पे बहुत हद तक डायरेक्ट किया है, तो इसको हम थोड़ा विस्तार पूर्वक समझाते हैं ताकि आपको समझ में आए। तो चूँकि ये वीडियो लंबा होने जा रहा था इसलिए मैंने गणित को पहले हल कर लिया, उसके बाद आपको समझा रहा हूँ। देखिए पहले हम सवाल को उतार देंगे और इसको हम लोग ये अनुपात कहेंगे या संख्या कहेंगे, तो अनुपात कहना ज़्यादा बेहतर होगा। एक बात याद रखिएगा, प्रत्येक अनु अनुपात जो रहता है उसमें आप अगर एक में जो क्रिया करेंगे सभी में वही करने से इसके मान में कोई परिवर्तन नहीं होगा। अगर इसमें आप एक जोड़ते हैं तो सभी में एक जोड़िए, एक घटाते हैं तो सभी में एक घटाइए, एक में अगर पाँच से गुना करते हैं तो सबको पाँच से गुना कीजिए, तो मान में कोई परिवर्तन नहीं होता है। अब यहाँ पे देखिए काम किए हैं, प्रत्येक जो अनुपात है उसमें एक घटाए हैं, तो इसका लॉस क्या हो जाएगा, ए प्लस बी हो जाएगा।
और ये a plus b minus c minus, हम हमेशा बताते हैं जो जब भी माइनस रहेगा तो ये इसके साथ गुना होकर लिखना पड़ेगा, तो इसको ब्रैकेट में लिखेंगे, तो प्रत्येक में वही हम किए। अब देखिए ये जब माइनस है तो ये माइनस ए माइनस बी हो जाएगा, तो ये देखिए ए ए कट गया, बी बी कट गया, तो सभी में देखिए वही काम किए हैं। आप एक काम कीजिएगा, खाता में उतार के आप खुद से करते रहिएगा ताकि आपको सुविधा, मैं एक को बता दे रहा हूँ, आप दूसरे को अपने आप करते जाइएगा। अब हम क्या करते हैं, ये जो माइनस देख रहे हैं ना, अब देखिए minus c by by a plus b हुआ, minus a by b plus c हुआ, minus b by c plus a हुआ। तो अब आप काम कीजिए, इसी माइनस को हटाना है, तो माइनस को हटाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमको माइनस से गुना कर देंगे तो ये प्लस हो जाएगा। तो क्या किए, सभी अनुपात में माइनस से हम क्या कर दिए, गुना कर दिए। देखिए माइनस से जब गुना करेंगे तो ये भी प्लस हो जाएगा, ये भी प्लस हो जाएगा, ये भी प्लस हो जाएगा। अब हम क्या करते हैं, अगर अंश को हर में, हर को अंश में अगर ले जाते हैं तो अगर पहला का जो काम करेंगे सब में वही करेंगे जो आपको बताए थे, तो इसको विपरीत क्रिया, विपरीत प्रक्रिया कहते हैं। तो हम क्या किए, इसको उलाट दिए। जब इसको उलाटेंगे तो इसको भी उलाट देंगे, इसको भी उलाट देंगे, ठीक है। देखिए इसको, इसको कहते हैं विपरीत प्रक्रिया, वो जो हम लिख दिए आपको। फिर क्या कीजिएगा, फिर सभी अनुपातों में एक जोड़ दीजिएगा। जैसे आप एक जोड़ रहे हैं तो देखिए a plus b plus c, इसमें भी देखिए आप b plus c plus a, इसमें भी c plus a plus b हो रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, अब इसको हमको हटाना है, तो इसको प्रत्येक को हम क्या करेंगे, ए प्लस बी से हम भाग दे देते हैं। जैसे हम भाग देंगे तो ये हमारा वन हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा, ये भी वन हो जाएगा। तो फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी फिर विपरीत प्रक्रिया करेंगे, तो ये उलट देंगे, तो नीचे वन लिखने का, नीचे जो है वन लिखा नहीं जाता है, तो ये सी बराबर ए बराबर बी हुआ। इसी को हम लोग सजा के लिख दिए, ए बराबर बी बराबर सी हुआ। ये आप लोग देखिए, जब मैं जो भी मैथ करवा रहा हूँ ना, आप लोग एक ज़रूर खाता में उतार के करते रहिएगा, तभी आप समझिएगा। जब वीडियो देखते देख रहे हैं देख रहे हैं तो उससे भी तो समझ में आएगा, लेकिन आपका क्लियर हो सके तो उतना नहीं होगा, लेकिन आप जब खुद से करते जाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा।